हे गाइस, हमारे साथ हैं आज पंकज जी, जो कि एक नया फ़ोन लिए हैं vivo Y31 ना।
हम्म,
इसके आगे कुछ एस वगैरह थर्टी वन एस ऐसा कुछ तो नहीं है।
कुछ नहीं।
vivo Y31 फ़ोन है, इसके बारे में हम इनसे एक्सपीरियंस जो है पूछेंगे, बात करेंगे कि इनका एक्सपीरियंस कैसा रहा। चौबीस घंटे हो गए इन्हें, कल का ये फ़ोन है और आज उसी टाइम पे हम वीडियो शूट कर रहे हैं। चौबीस घंटे इन्होंने चलाया है, इन्होंने वन प्लस फ़ोन भी चलाया है और vivo का वो विकास का कौन सा फ़ोन है,
रेडमी नोट सेवन है इनका।
रेडमी नोट सेवन भी चलाए हैं। तो जैसा भी जो भी एक्सपीरियंस है हम आज इनसे पूछेंगे, बात करेंगे और आपके साथ वही शेयर करेंगे। फ़िलहाल ये है vivo Y31। इसका सबसे पहले हम आपको फिंगरप्रिंट सेंसर दिखा देते हैं। ये है ना, ये साइड में दिया है। लुक वगैरह तो आप देख सकते हैं, यही फ़ोन है। आ, इसकी खास बात आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ये जो ऊपर वाला कैमरा देख रहे हैं ना, बिल्कुल डीएसएलआर की तरह यार बहुत बड़ा है। कैमरे की क्वालिटी फ़िलहाल ठीक ठाक ही है। अब ये पड़ा है कितने का, सोलह, साढ़े सोलह हज़ार का ना है, तो सोलह हज़ार पाँच सौ का, बट दुकान से ऑफलाइन परचेज़ किए हैं, सोलह हज़ार में मिला है इन्हें।
सोलह हज़ार चार सौ नब्बे।
तो वैसे चल कैसा रहा है भाई?
अभी तो अच्छा चल रहा है।
बढ़िया स्पीड वगैरह कैसे मिल रही है? स्पीड स्पीड अच्छा है ना।
स्पीड तो अभी अच्छा है।
आ छः जी बी रैम है तो जाहिर सी बात है कि स्पीड अच्छी रहेगी। और इसका इंटरनल दो सौ छप्पन है शायद,
वन नहीं वन ट्वेंटी एट है।
अच्छा एक सौ अट्ठाईस, सॉरी एक सौ अट्ठाईस है और छः जी बी रैम है। और जो प्रोसेसर है ओक्टा प्रोसेसर है ना, ओक्टा प्रोसेसर दिया हुआ है।
हम्म।
टाइप सी का चार्जर है और three point five M M audio jack आप देख सकते हैं। ये है माइक, माइक्रोफोन जिसे बोलते हैं, ये है साउंड। और पीछे एक दिया है ना, ये माइक नहीं है, ये नॉइज़ कैंसलेशन है। जैसे कहीं आप वीडियो वगैरह बना रहे हैं तो बैकग्राउंड में आवाज़ आती है ना, तो उसे ये कैंसिल करता है। बाकी साइड में वॉल्यूम बटन और फिंगरप्रिंट सेंसर है। बाकी इसका लुक डिज़ाइन वगैरह बहुत ही यूँ समझ लीजिए ये थोड़ा बड़ा है। वन प्लस नॉर्ड जो स्मार्टफोन है ना, दो हज़ार बीस में लॉन्च हुआ था, सबसे ज़्यादा बिकने वाला फ़ोन वन प्लस नॉर्ड था दो हज़ार बीस का, लॉकडाउन में, मतलब कोरोना वायरस। तो इसका जो साइज़ है उससे थोड़ा बड़ा है नॉर्ड से, वन प्लस नॉर्ड से। फ़िलहाल और अगर बात करें इसके बारे में, यहाँ पे ये है आपका, जब आप कॉल पे रहते हैं ना तो आवाज़ आती है, इसको क्या बोलते हैं, माइक्रोफोन बोलते हैं, नहीं माइक्रोफोन तो नहीं बोलते हैं, जो भी है ऑडियो।
यहाँ सिम इसका ऊपर है।
और हाँ, यहाँ पे ऊपर सिम इजेक्टर है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे सिम लगता है, सिम और मेमोरी कार्ड, दो सिम और वन मेमोरी कार्ड आप लगा सकते हैं। और इसके बारे में पंकज फ़िलहाल ठीक ठाक स्पीड अच्छी मिल रही है,
अभी तो ठीक है स्पीड भी अच्छा है।
स्पीड भी अच्छा है और चल भी बढ़िया रहा है।
बढ़िया चल रहा है।
आप चौबीस घंटे यूज़ किए हैं, कोई मतलब कुछ ऐसा लगा हो आपको या अलग हो किसी अलग स्मार्टफोन से, या फिर कुछ कोई समस्या का मतलब देखने को मिला कोई समस्या?
जी। अभी तो मुझे कोई समस्या नहीं फिर भी है अच्छा है।
हाँ, चूँकि बिल्कुल नया है तो मुझे भी नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम आई होगी। नया फ़ोन है यार, आजकल टेक्नोलॉजी इतना आगे है कि चांस ही नहीं बनता। तो और कुछ अगर आपका प्रश्न है, सुझाव है, जो भी था हमने दिखा दिया, बता दिया। गोलू ने भी बिल्कुल साफ़ कर दिया है कि जो इसका स्पीड है, जो कुछ भी है, बहुत ही प्रॉपर है, बेटर है। अब साढ़े सोलह हज़ार का था, सोलह हज़ार का इन्होंने परचेज़ किया है। फ़िलहाल प्राइस के हिसाब से बढ़िया चल रहा है, वैल्यू फॉर मनी फ़ोन है, ऐसा नहीं है। और अगर आपका कोई प्रश्न हो, सुझाव हो, कमेंट हो, ज़रूर हमें कमेंट में बताइएगा। हम उसका जो रिप्लाई है, मेरे चैनल की खासियत है कि चौबीस घंटे के अंदर देते हैं। तो चलिए हम थोड़ा बैक कैमरे से इसका जो प्रॉपर वे में है थोड़ा लुक दिखा देते हैं। बाकी फ्रंट कैमरे से तो आप देख रहे हैं, बैक से ज़्यादा यूनिक लगेगा। इसके साथ हाँ, एक ज़रूरी बात मैं आपको बताना भूल गया। आजकल अगर आप स्मार्टफोन परचेज़ करते हैं तो जनरली उसमें ईयरफोन नहीं रहता। इसमें मिला है ना, इसमें स्मार्ट सॉरी हाँ vivo का ओरिजिनल ईयरफोन मिला है।
vivo का एयरफोन मिला है।
और क्या क्या मिला था इसके साथ? कवर भी, फास्ट चार्जर कितने, अठारह वाट का है ना, अठारह वाट का फास्ट चार्जर है।
फास्ट चार्जर मिला है कवर मिला है। अठारह वाट का है।
ये कवर है, ऐसा ही कवर अगर डिज़ाइन की बात करें ना, बिल्कुल वन प्लस की तरह है, वन प्लस नॉर्ड की तरह है, थोड़ा सा साइज़ में बड़ा है ये। और केस वगैरह सब वन प्लस की ही तरह है। इसका जो ये है ना, साइड में दिया है, बट वन प्लस के फ़ोन में इन हाँ डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है।
डिस्प्ले फिंगर है।
और उसमें इसमें तो डिफरेंस रहेगा ही ऑफ कोर्स। कैमरे की हम आपको बात करें तो चलिए बैक कैमरा इसका दिखाते हैं।
अड़तालीस मेगा पिक्सल है बैक।
अड़तालीस मेगापिक्सल बैक कैमरा है ना, और फ्रंट फ्रंट सोलह मेगापिक्सल है।
फ्रंट सोलह है।
सो गाइज़ आप देख सकते हैं कि ये जो कैमरे की रिकॉर्डिंग है, हम इसे vivo इकतीस से कर रहे हैं। vivo Y31 जो अपनी हमने फ़ोन आपको दिखाया ना, वही फ़ोन है ये vivo Y31 front camera है। अब चलिए बैक कैमरे की बारी है, वो भी आपको दिखाते हैं। और हाँ, ये जो आवाज़ आप सुन रहे हैं ना, ये इसी के इनबिल्ट माइक्रोफोन की है। हमने अलग से एक्सटर्नल माइक्रोफोन यूज़ नहीं किया है। और जो पहले थी वो वन प्लस नॉर्ड का कैमरा था, वन प्लस नॉर्ड की ऑडियो रिकॉर्डिंग थी। कोई एक्सटर्नल माइक हम नहीं यूज़ कर रहे हैं, चूँकि हम बाहर एक्सटर्नल में यूज़ कर, सॉरी आउटसाइड में हम शूटिंग कर रहे हैं वीडियो की, तो हमने कोई एक्सटर्नल माइक नहीं यूज़ किया है। जो भी है आपके सामने है दोनों फ़ोन का। बाकी अब देखिए एक ही वीडियो में कंपेरिजन भी हो गया कि one plus Nord versus Vivo हाँ Y thirty one.
Vivo Y thirty one.
So guys train आ गई है, आप देख सकते हैं। सो गाइज़ अगर बात करें स्पीड की, काफ़ी अच्छी स्पीड मिल रही है। कोई भी एप्लीकेशन ओपन करेंगे यूं ही ये ओपन हो जाता है। अनलॉक कितना फास्ट होता है, चलिए हम आपको वो भी दिखाते हैं। तो ये हमने लॉक किया और ये हमने क्लिक किया, ये फास्टली अनलॉक हो गया। जबकि ये देखिए अभी चालू है, इसमें जो लॉक है ना फीचर, वो इनेबल है। जैसे हम इस पर रखते हैं तुरंत ही ये अनलॉक हो जाता है। काफ़ी फास्ट है, बगल में भले ही दिया है ये, बट काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा है। ऐसे टच करते भी ये तुरंत ही इंस्टेंट अनलॉक हो जाता है। अगर हम यही दूसरे फिंगर से करते हैं ट्राई एक बार, अब देखिए ये हमने ओपन किया, ये अनलॉक नहीं हुआ, जबकि हम ये फिंगर दिए तुरंत ही ये अनलॉक हो जाता है।
तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा है ये बायोमेट्रिक का यहाँ पे, बहुत ही ज़बरदस्त है। देख रहे हैं आप ना। वापस से फ्रंट कैमरे की तरफ स्विच हो चुके हैं और हम आपको बता दें, एक ज़रूरी बात बताना भूल गए थे, इसकी जो बैटरी है ना काफ़ी अच्छी चलती है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, इतना तो वन प्लस नॉर्ड का भी नहीं है। ये आप देख सकते हैं ना, वन प्लस नॉर्ड है, इसकी भी बैटरी पैंतालीस सौ है मेरे ख्याल से। तो बैटरी काफ़ी अच्छी है और मैं यूज़ किया हूँ इस गोलू का, पंकज का फ़ोन मैं भी यूज़ किया हूँ, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा है बैटरी बैकअप का। और शायद अब कुछ भी छूट नहीं रहा है, अगर कुछ छूट रहा हो तो कमेंट में बताइएगा। तो फ़िलहाल वीडियो पसंद आया हो लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फ़िलहाल हम विदा लेते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।